हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन कढ़ाई, मज़ेदार सी। ये चिकन है, मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स बता रही हूँ इधर। ये हमने एक पैन लिया हुआ है, इसमें हम एक कप हमने ऑयल लिया था, उसमें से आधा कप हम ऑयल इसमें डालेंगे अभी पैन में, ठीक है। अब हम इसमें टू टेबल स्पून अदरक लहसुन डालेंगे। मैं अदरक लहसुन हमेशा थोड़ा खाने में ज़्यादा डालती हूँ। और ये हमने चिकन डाल दी थी, थोड़ी सी चिकन फ्राई की, उसके बाद मसाले वो थोड़ा सा क्लिप स्किप हो गया था स्किप, तो इसमें मैंने डाला था नमक, हल्दी, कुटी हुई मिर्चें और धनिया और कुटा हुआ धनिया यानी साबुत धनिया। और उसके बाद मैंने इसमें कुटी हुई मिर्चें और हल्दी, धनिया ये सब कुछ डाल के इसको मैंने गरम मसाला ये सब डाल के मैंने इसे आधा कप पानी डाल के चिकन गलने रख दिया है। ये देखिए, इसे ढक के अब हम पाँच से दस मिनट, चिकन जल्दी गल जाती है तो ढक के रख देंगे, ठीक है। ये देखिए चिकन गल रही है। नमक, मिर्चें, हल्दी, कुटी हुई मिर्चें और धनिया पिसा हुआ थोड़ा सा, और बाकी हमने साबुत धनिया लिया था उसको हाथ से क्रश करके डाला था, ठीक है। ये मैं एक साइड पे टमाटर डाल रही हूँ। ये मैंने दरमियाने टमाटर आप देख रहे हैं, ये मैंने चार टमाटर लिए हुए हैं, चार से पाँच टमाटर हैं। एक पैन लिया है, इस तरह से आप कभी भी आग मत लगाइएगा, ये मैं हमेशा से थोड़ा सा जल्दबाजी में कर देती हूँ। और बाकी जो आधा कप बचा हुआ ऑयल था वो हमने अब यूज़ किया है। एक पैन लिया है, उस पर वो आधा कप ऑयल डाल दिया है। और ये जो टमाटर हमने काटे थे ये हम इसमें डाल रहे हैं। ये टमाटर हम इसमें डाल के इसे गलने रख देंगे। ये देखिए इधर हमारा चिकन गल रहा है मसाले के साथ खूब अच्छी तरह से, और ये हमारे टमाटर गल जाएंगे। अब हम इसे ढक के रखा था हमने, ये गल गए। इसको अच्छे से चम्मच से आप उसे मैश कर लीजिए, टमाटर थोड़े नरम हो जाएंगे। ये देखिए बिल्कुल, ये मैं चम्मच से अच्छे से मैश कर रही हूँ। इन्होंने ऑयल छोड़ दिया है टमाटरों ने, ठीक है। ये देखिए गल गए हैं टमाटर हमारे। ये अच्छे से मैं टमाटर को मैश कर रही हूँ। अब हम इसे जो हमने चिकन रखी हुई है उसमें डाल देंगे। ये देखिए हमने ये इसमें डाल दिया है चिकन में। अब ये मैंने चूल्हा चेंज कर लिया अपना, क्योंकि वो ज़रा साइड पे था। ये अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर रहे हैं टमाटर को और चिकन के मसाले को। तो चिकन में जो हमने थोड़ा पानी रखा था वो और टमाटर हमने गला लिए थे, ये थोड़ा सा शोरबा हो गया। अब हम इसे ढक के रख देंगे हल्की आंच पे।
ताकि ये बिल्कुल जो हल्की सी चिकन रह गई होगी वो भी और टमाटर अच्छे से ये देखें मिक्स हो गए। टमाटर पाँच मिनट के बाद हम देखेंगे थोड़ा टमाटर और चिकन और ये सब कुछ मिक्स हो गया, ऑयल अलग नज़र आ रहा है इसमें से। अब हम इसे थोड़ा सा आगे पीछे करेंगे, हिलाएंगे। अगर आपने इस वक्त इसमें ग्रेवी डालनी है तो हम इसमें थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन चिकन कढ़ाई क्योंकि आपको पता है ग्रेवी वाली इतनी नहीं अच्छी लगती है, तो ये हम इसमें इतना ही रखेंगे शोरबा। ये देखें हमारी चिकन कढ़ाई अब तैयार हो गई, ऑयल इसने छोड़ दिया है। हम इसमें हमने ऊपर से हरी मिर्चें डाली हैं और अब मैं इधर हाथ से थोड़ी सी कसूरी मेथी मैंने ली हुई थी, सूखी हुई मेथी जो होती है ड्राई मिलती है, वो मैं हाथ से इसको थोड़ा सा तोड़ के और वो मैं ऊपर से स्प्रिंकल्स कर दूँगी। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है चिकन कढ़ाई में, आप कभी भी ट्राई करें। और अगर इसमें आप थोड़ा सा बटर भी ऐड कर दें तो वो उससे और मज़े की बनती है चिकन कढ़ाई। Thank you.